एक्सरसाइज 4.2 का क्वेश्चन नंबर वन है, find the roots of the following quadratic equations by factorization. अब इसमें मैंने दो पार्ट सॉल्व किए हैं, थर्ड और फोर्थ। थर्ड पार्ट है root two x square plus seven x plus five root two equal to zero. अब हमने फैक्टराइजेशन यानी मिडल टर्म को स्प्लिट करना है जिसकी डिग्री वन होगी। इस टाइप के पार्ट्स आप पहले भी कर चुके हो। तो रूट टू को फाइव रूट टू से मल्टीप्लाई करूं, फाइव इंटू टू कितना आता है, टेन एक्स स्क्वायर। तो सेवन एक्स को ऐसे ब्रेक करना है कि प्लस माइनस करके सेवन एक्स आए लेकिन मल्टीप्लाई करके आए इसकी, यानी टेन एक्स स्क्वायर के बराबर। तो root two x square, seven x को मैंने ब्रेक किया five x plus two x, five x और टू एक्स होते हैं सेवन एक्स, मल्टीप्लाई आती है ten x square plus five root two ऐसे इक्वल टू जीरो सेम। अब फर्स्ट टू में कॉमन सिर्फ एक्स है तो एक्स मैंने कॉमन निकाला, इधर बच गया रूट टू और एक्स, इधर बच गया प्लस फाइव। अब इन दो में कॉमन पता नहीं चल रहा है क्या है, लेकिन हमें पता है कि जो ब्रैकेट में इधर टर्म आई है वही टर्म इधर आएगी। अगर हम ब्रैकेट में root two x plus five पहले लिख दें तो बाहर क्या बचेगा, अब root two into root two क्या होता है टू, तो इसलिए अगर हम रूट टू बाहर निकाल लें तभी अंदर क्या बचेगा रूट टू एक्स और प्लस क्या बचेगा फाइव। यानी ब्रैकेट के अंदर टर्म सेम कब आएगी, जब हम थर्ड और फोर्थ टर्म में से रूट टू कॉमन निकालेंगे। तो इधर बच जाएगा रूट टू, क्योंकि root two into root two होता है टू, और एक्स का एक्स आ गया बाहर, और root two into root two क्या बनेगा टू, और फाइव का फाइव, यानी रूट टू हमने बाहर निकाला तो इधर क्या बचा सिर्फ फाइव। तो क्या आया, x बाहर निकाला root two x plus five आया, प्लस रूट टू निकाला तो root two x plus five आया इक्वल टू जीरो। फिर हम क्या करते हैं, एक बार ब्रैकेट के बाहर वाली टर्म यानी x प्लस रूट टू लिखते हैं और root two x plus five दूसरी ब्रैकेट में लिखते हैं। क्यों लिखते हैं, क्योंकि इसका मतलब होता है x की मल्टीप्लाई भी दोनों से हो रही है और रूट टू की मल्टीप्लाई भी दोनों से हो रही है। ये स्टेप आता है, फिर ये स्टेप आता है, फिर ये स्टेप आता है, इसमें उल्टा होता है फैक्टराइज में। अब x की वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करते हैं, इन दोनों ब्रैकेट्स वाले टर्म को किसके बराबर लेते हैं, जीरो के। X प्लस रूट टू को भी जीरो के बराबर लेंगे और root two x plus five को भी जीरो के बराबर लेंगे। तो x की वैल्यू क्या आएगी, माइनस रूट टू, और इधर रूट टू एक्स आ गया माइनस फाइव के बराबर, तो x की वैल्यू क्या आई, minus five upon root two. तो इसके जो रूट्स दो आए वो दो रूट्स कौन से आए, माइनस रूट टू और minus five upon root two. Quadratic equation में दो रूट निकलेंगे, क्यूबिक में तीन निकलेंगे, लीनियर में एक निकलता है। तो इसके रूट्स क्या है, माइनस रूट टू और minus five upon root two. अब इसका फोर्थ पार्ट है two x square minus x plus one upon eight. इसमें अगर मैं डायरेक्ट मल्टीप्लाई करूं टू एक्स स्क्वायर की इससे तो क्या आएगा वन अपॉन फोर। तो इसको ब्रेक करके one upon two x minus one upon two x दो बार लिखूं तो तब भी हम कॉमन निकाल के कर सकते हैं। लेकिन मैंने क्या किया, एट निकाला पहले एलसीएम, तो एट टू जा सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, एट वन जा एट एक्स प्लस वन का plus one equal to zero. तो जब ये वाला एट उधर जाएगा तो जीरो इंटू एट क्या होगा, जीरो। तो क्या बचा sixteen x square minus eight x plus one equal to जीरो। अब मिडल टर्म स्प्लिट करनी है, सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, तो एट एक्स को मैंने ब्रेक किया minus four x minus four x, इसका प्रोडक्ट सिक्सटीन एक्स स्क्वायर आता है, लेकिन प्लस माइनस करके क्या आता है minus eight x, minus four x और माइनस फोर एक्स क्या हुआ माइनस एट एक्स। अब फर्स्ट टू में कॉमन आया फोर एक्स, इधर क्या बचा फोर एक्स, इधर क्या बचा माइनस वन, इन दोनों में कॉमन आया माइनस वन, तो इधर आ गया four x, minus plus minus तो माइनस वन, ब्रैकेट में सेम आना चाहिए, ये ध्यान रखना है। अब एक बार हम ब्रैकेट के बाहर वाला लिखेंगे फोर एक्स माइनस वन और दूसरी बार ब्रैकेट के अंदर वाला four x minus one equal to zero. तो अब जीरोस फाइंड करने के लिए यानी रूट्स फाइंड करने के लिए हम फोर एक्स माइनस वन को भी जीरो के बराबर लेंगे और इस फोर एक्स माइनस वन को भी जीरो के बराबर लेंगे। तो फोर एक्स आ गया वन और इधर भी फोर एक्स आ गया वन, तो एक्स वन बाई फोर और इधर भी एक्स वन बाई फोर, तो रूट्स क्या है हमारे one by four and one by four. Question number two है solve the problems given in example one. जो एग्जाम्पल वन में प्रॉब्लम दी है दो, उसको हमने सॉल्व करना है। तो पहला पार्ट है John and Jeevanti together have 45 marbles, both of them lost 5 marbles each, and the product of the number of marbles they now have is 124. We would like to find out how many marbles they had to start with. हमें बताया है कि जॉन और जीवंती के पास शुरू में 45 मार्बल्स थे, दोनों से पांच पांच गुम हो गए। अब जो उनके पास जितने मार्बल बचे हैं उनका प्रोडक्ट कितना है 124। हमने बताना है शुरू में उनके पास कितने कितने मार्बल थे। तो हमने क्या लेट किया, let the number of marbles John had, John के पास जो मार्बल थे वो कितने थे एक्स, टोटल कितने थे 45। तो number of marbles Jeevanti had, Jeevanti के पास कितने होंगे 45 माइनस एक्स, क्योंकि टोटल 45 थे। Since both of them lost 5 marbles each, दोनों से अगर पांच पांच गुम हो गए, अब कितने कितने बचे, number of marbles left with John, John के पास कितने बचे, पहले एक्स थे तो एक्स माइनस फाइव, तो number of marbles left with Jeevanti, Jeevanti के पास कितने बचे 45 माइनस एक्स थे, तो माइनस फाइव करेंगे तो क्या बचेगा 40 माइनस एक्स। जॉन के पास एक्स माइनस फाइव, जीवंती के पास 40 माइनस एक्स। अब जितने जितने बच गए हैं पांच गुम होने के बाद वो है एक्स माइनस फाइव और 40 माइनस एक्स, दोनों का प्रोडक्ट कितना दिया 124। तो according to question x minus five into forty minus x equal to one hundred twenty four, x into forty forty x, x into minus x minus x square, minus five into forty minus two hundred, minus five into minus x plus five x equal to one hundred twenty four. Minus x square ऐसे रहने दिया, फोर्टी एक्स ऐसे रहने दिया, फाइव एक्स ऐसे रहने दिया, माइनस टू हंड्रेड ऐसे रहने दिया और वन ट्वेंटी फोर इधर लाया बन गया minus one twenty four equal to zero.
Minus x square same, forty x और फाइव एक्स बन गया forty five x, minus two hundred और माइनस वन ट्वेंटी फोर बन गया minus three hundred twenty four, equal to क्या है जीरो। तो माइनस निकाला common, x square minus forty five x plus one, three twenty four equal to zero. जब माइनस कॉमन निकालते हैं ये सारे साइन क्या हो जाते हैं चेंज। अब माइनस को ट्रांसफर करेंगे उस तरफ तो वो जीरो का जीरो रहेगा। क्या बचा, x square minus forty five x plus three hundred twenty four equal to zero. अब हमें मिडल टर्म ऐसे स्प्लिट करनी है कि मल्टीप्लाई थ्री ट्वेंटी फोर आए लेकिन प्लस माइनस करके क्या आए माइनस फोर्टी फाइव। तो मैंने ब्रेक ऐसे किया, x square minus thirty six x minus nine x plus three twenty four equal to zero. मैंने फोर्टी फाइव को ब्रेक किया, माइनस थर्टी सिक्स और माइनस नाइन दोनों को ऐड करके माइनस फोर्टी फाइव एक्स ही आता है, लेकिन मल्टीप्लाई थ्री ट्वेंटी फोर ही आती है। ठीक है, अब एक्स निकाला कॉमन, तो इधर बच गया एक्स माइनस थर्टी सिक्स, इधर कॉमन आया माइनस नाइन, इधर बच गया x minus plus minus thirty six, क्योंकि नाइन थर्टी सिक्स आता है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर। तो एक बार ब्रैकेट में आ गया एक्स माइनस नाइन और अंदर वाले आ गए x minus thirty six equal to zero. अब एक्स की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे, दोनों को जीरो के बराबर। Now x minus nine equal to zero and x minus thirty six equal to zero. तो एक्स आ गया नाइन और एक्स आ गया थर्टी सिक्स। अब एक्स क्या था, जॉन के पास जितने मार्बल थे, तो नंबर ऑफ मार्बल्स जॉन है, जॉन के पास कितने मार्बल थे, या तो नाइन होंगे या थर्टी सिक्स होंगे। तो नंबर ऑफ मार्बल्स जीवंती है, जीवंती के पास कितने थे, अब अगर जॉन के पास नाइन होंगे, जीवंती के पास आएंगे फोर्टी फाइव माइनस नाइन यानी थर्टी सिक्स। अगर जॉन के पास थर्टी सिक्स होंगे तो जीवंती के पास कितने आएंगे, फोर्टी फाइव माइनस थर्टी सिक्स यानी नाइन। अगर जॉन के पास नाइन होंगे, जीवंती के पास थर्टी सिक्स। अगर जॉन के पास थर्टी सिक्स होंगे, जीवंती के पास नाइन। क्वेश्चन नंबर टू का जो सेकंड पार्ट है, a cottage industry produces a certain number of ties in a day. The cost of production of each tie in rupees was found to be 55 minus the number of ties produced in a day. On a particular day, the total cost of production was rupees 750. तो find the number of ties produced on that day. अब हमें गिवन क्या दिया हुआ है कि एक इंडस्ट्री है जो रोज के जो टाइज तैयार करती है वो हमें फाइंड करने हैं कि कितने उन्होंने खिलौने तैयार किए एक दिन में। कॉस्ट हमें दी हुई है हर एक खिलौने की जो है वो 55 minus the number of toys. 55 में से हमने जितने टाइज प्रोड्यूस्ड होते हैं एक दिन में वो माइनस करने हैं। 55 माइनस, अगर हम एक्स लेट करेंगे तो एक्स करेंगे, और टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन वो भी दी है 750। अब कैसे मैंने सॉल्व किया है, तो सबसे पहले मैंने लेट किया, let the number of toys produced on that day. मान लो एक दिन में उन्होंने खिलौने तैयार किए एक्स, तो cost of production of each toy, एक खिलौने की कीमत क्या होगी? क्या बताया मैंने, 55 माइनस, अगर हम x लेट करते हैं तो 55 माइनस x, y late करेंगे तो 55 माइनस y, 55 minus x आएगा इधर। तो total cost of production on that day, यानी एक दिन में उन्होंने जो खिलौने तैयार किए उनकी कीमत क्या थी। खिलौने कितने थे, x, एक की कीमत क्या थी 55 माइनस एक्स, तो x टाइस की कीमत कितनी हुई, x into fifty five minus x। और गिवन दिया है but total cost of production equal to 750। एक हमने निकाला x into fifty five minus x, एक हमें गिवन दिया 750, इसलिए हम दोनों को क्या करेंगे, इक्वल। तो x into fifty five minus x equal to 750। अब x into fifty five, fifty five x, x into minus x minus x square equal to 750। तो minus x square plus fifty five x, इसको ट्रांसफर किया तो minus seven hundred fifty equal to क्या आएगा, जीरो। तो minus x square plus fifty five x minus seven hundred fifty equal to zero. Minus मैंने निकाला कॉमन, जब हम माइनस कॉमन निकालेंगे तो क्या आएगा, ये एक्स स्क्वायर पॉजिटिव हो जाएगा, ये प्लस का माइनस फिफ्टी फाइव एक्स बन जाएगा, ये माइनस का plus seven fifty equal to zero. अब माइनस वहां जाके zero divided by minus one तब भी जीरो ही आता है, माइनस जीरो का तब भी जीरो ही रहता है। तो x square minus fifty five x plus seven fifty equal to zero. अब हमने मिडल टर्म स्प्लिट की, सेवन फिफ्टी को एक्स स्क्वायर से करो सेवन फिफ्टी आता है, फिफ्टी फाइव को मैंने ब्रेक किया minus thirty x minus twenty five x. अब minus thirty into minus twenty five multiply करके सेवन फिफ्टी आएगा और प्लस, ठीक है, एक्स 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 स्क्वायर बन जाएगा। तो थर्टी इंटू ट्वेंटी फाइव बनता है फिफ्टी, प्लस करके आता है फिफ्टी फाइव, और थर्टी इंटू ट्वेंटी फाइव आता है seven fifty x square. अब फर्स्ट टू में कॉमन निकाला एक्स, तो एक्स माइनस थर्टी, इधर माइनस ट्वेंटी फाइव निकाला, इधर बचा x minus plus minus twenty five thirty equal to zero. एक आया एक्स माइनस थर्टी ब्रैकेट में और एक आया एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव। पहली ब्रैकेट में एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव, दूसरी ब्रैकेट में x minus thirty equal to क्या है, जीरो। अब एक्स की वैल्यू निकालने के लिए हमने क्या किया, now x minus twenty five equal to zero and x minus thirty equal to zero. तो एक्स की वैल्यू क्या आई ट्वेंटी फाइव और इधर एक्स की वैल्यू क्या आई थर्टी। तो दो वैल्यू निकली एक्स की, यानी number of toys produced on that day equal to twenty five और थर्टी, यानी उन्होंने एक दिन में कितने खिलौने तैयार किए, यहाँ तो ट्वेंटी फाइव किए, यहाँ थर्टी। अगर ट्वेंटी फाइव करेंगे तो एक ही कीमत होगी, फिफ्टी फाइव में से ट्वेंटी फाइव माइनस करेंगे, थर्टी करेंगे तो ट्वेंटी फाइव में से थर्टी माइनस करेंगे, यानी number of toys produced on that day equal to twenty five और थर्टी। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, find two numbers whose sum is twenty seven and product is one eighty two. तो sum of two numbers twenty seven दिया है और product of two numbers one eighty two दिया है। तो sum of two numbers twenty seven है, तो हमने Let one number equal to x, हमने एक नंबर लेट किया x। अगर दो नंबरों का सम 27 है और एक नंबर x है तो देयरफॉर अदर नंबर क्या होगा, 27 minus x, sum of two numbers minus one number. तो x one number, other number 27 minus x। अब आगे गिवन दिया product of two numbers equal to 182, product of two numbers 182 है, तो फर्स्ट नंबर आ गया x, सेकंड नंबर आ गया 27 माइनस x इक्वल टू कितना है 182। x की मल्टीप्लाई 27 से 27x, x की मल्टीप्लाई माइनस एक्स से minus x square equal to 182, minus x square plus 27x 182 transfer किया minus 182 equal to zero, minus common निकाला x square minus 27x plus 182, sign change sign change sign change, तो x square minus 27x plus 182 equal to zero, minus transfer होकर जैसे पहले पिछले पार्ट में किया था सेम वैसे ही zero upon minus one zero या minus zero equal to zero, तो x square minus twenty seven x plus one eighty two equal to zero. अब one eighty two one ज़ा one eighty two, middle term ऐसे स्प्लिट करनी है, प्रोडक्ट वन एटी टू आए लेकिन प्लस माइनस करके माइनस ट्वेंटी सेवन आए, तो एक्स स्क्वायर मैंने ब्रेक किया minus fourteen x minus thirteen x plus one eighty two, fourteen thirteen ज़ा वन एटी टू ही आएगा प्लस में, और फोर्टीन और थर्टीन ट्वेंटी सेवन ही आएगा माइनस ट्वेंटी सेवन। तो एक्स कॉमन निकाला x minus fourteen minus thirteen common निकाला x minus plus minus fourteen, thirteen fourteen ज़ा वन हंड्रेड एटी टू। अब x into x minus fourteen minus thirteen into x minus fourteen equal to zero. एक बार हम लिखते हैं x माइनस थर्टीन और एक बार लिखते हैं x minus fourteen equal to क्या जीरो। तो x minus thirteen into x minus fourteen आया जीरो के बराबर, यानी x माइनस थर्टीन भी इक्वल टू जीरो और x माइनस फोर्टीन भी इक्वल टू जीरो। तो x की वैल्यू आ गई थर्टीन और इधर x की वैल्यू आ गई फोर्टीन, यानी अगर वन नंबर थर्टीन, फर्स्ट नंबर आपका थर्टीन भी हो सकता है और फोर्टीन भी हो सकता है। When one number equal to thirteen, अगर हम x की वैल्यू थर्टीन लें, then other number twenty seven minus thirteen यानी फोर्टीन। अगर वन नंबर थर्टीन होगा तो अदर नंबर क्या आएगा फोर्टीन। अगर x की वैल्यू फोर्टीन यानी when one number equal to fourteen then other number equal to twenty seven minus fourteen यानी thirteen. One number thirteen, other number fourteen, one number fourteen, other number thirteen. तो therefore two numbers equal to thirteen and fourteen और फोर्टीन एंड थर्टीन, यानी जो दो नंबर आपके होंगे वो थर्टीन और फोर्टीन होंगे या फोर्टीन और थर्टीन। आप थर्टीन एंड फोर्टीन लिखो या फोर्टीन एंड थर्टीन लिखो, एक ही बात है। Thank you.